हे हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं, अगर आपको आपके टेलीग्राम के अंदर ये प्रॉब्लम आ रही है, आप जैसे ही आपकी आईडी को लॉगिन करने का ट्राई करते हो या फिर आप किसी लिंक को ओपन करने का ट्राई करते हो और आप जैसे ही यहाँ पे कुछ भी करते हो, आप लॉगिन या कुछ लिंक को ओपन करने का ट्राई करते हो, तो गाइस उसके जस्ट बाद आपको ये Error आपको देखने के लिए मिलता है आपके टेलीग्राम में, too many attempts please try again later. तो गाइस आज की वीडियो में मैं आपको बता दूं कि अगर आपको ये प्रॉब्लम आ रही है तो आज की वीडियो में मैं आपके लिए इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन लेकर आया हूं। आप यहां पर इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए हमारे इस वीडियो में एंड तक बने रहिए। तो इसको कैसे आपको ठीक करना है, इसके लिए सबसे पहले आपको मोबाइल सेटिंग को ओपन कर लेना है। उसके बाद फिर आपको यहाँ पे थोड़ा नीचे की तरफ आ जाना है और उसके बाद आपको यहाँ पे ऐप्स पे क्लिक करना है। सॉरी गाइज, मैंने यहाँ पे बैटरी पे क्लिक कर दिया। तो आपको यहाँ पे ऐप्स पे क्लिक करना है। ऐप्स पर क्लिक करने के बाद आपको मैनेज ऐप्स पे क्लिक करना होगा। फिर गाइज आपको ऊपर की तरफ थ्री डॉट्स मिल जाएगा, आपको यहाँ पे क्लिक करना है और फिर आपको रिसेट ऐप पर फ्रेंड्स पे क्लिक करके रिसेट रिसेट ऐप्स कर देना है। गाइज मैं यहाँ पे रिसेट ऐप्स नहीं कर पाऊँगा क्योंकि जैसे ही मैं यहाँ पे रिसेट ऐप्स पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे मेरा रिकॉर्डर स्टॉप हो जाएगा। तो इसी वजह से मैं यहाँ पे इसका रिसेट ऐप्स नहीं कर सकता क्योंकि यहाँ पे रिकॉर्डिंग बीच में ही स्टॉप हो जाएगी। तो इसके बाद आपको यहाँ पे टेलीग्राम को सर्च कर लेना है। उसके बाद गाइज़ आपको यहाँ पे टेलीग्राम पे क्लिक करना है। गाइज़ मैं आपको एक आसान तरीका बता दूं जिससे कि आप यहाँ पे कुछ इस प्रकार पे के पेज पे ओपन हो जाओ। इसके लिए आपको टेलीग्राम पे जो आपका टेलीग्राम होता है आपको इस पे लॉन्ग प्रेस करना है और फिर उसके बाद आपको यहाँ पे ऐप इन्फो पे टैप करना है। गाइज़ फिर आपके सामने यहाँ पे ये सेम पेज ओपन हो जाएगा। अब सबसे पहले आपको क्लियर डेटा का ऑप्शन मिल जाएगा, नीचे की तरफ आपको क्लियर डेटा पे क्लिक करना है और फिर आपको क्लियर कैचे पे क्लिक करना है और उसके बाद आपको यहाँ पर ओके कर देना है। ओके पर क्लिक करने के बाद आपको मैनेज स्पेस का ऑप्शन यहाँ पे शो हो जाएगा। आपको मैनेज स्पेस पे टैप करना होगा और फिर आपको यहाँ पे क्लियर लोकल डेटाबेस पे टैप करके ओके कर देना है। ओके की जगह गाइस आपको यहाँ पे क्लियर का ऑप्शन आ जाएगा, आपको क्लियर पे टैप कर देना है। फिर आप यहाँ पे बैक आ जाइए और अब आपको ऐप परमिशंस पे क्लिक करना है और आपके सामने कुछ इस तरह से परमिशंस आ जाएगी। तो आपको यहाँ पे करना क्या है, जितनी भी परमिशन है आपको सभी को अलाउ रखना है। अगर आपकी कोई परमिशन डिसेबल हो गई है तो आपको उसको यहाँ से इनेबल कर लेना है। फिर आप यहाँ पे बैक आ जाइए और बैक आने के बाद आपको जो आपका डेटा यूज़ का ऑप्शन भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा, आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा।
और अब आपको यहाँ पे करना क्या है, जो आपका मोबाइल डेटा और वाईफाई का ऑप्शन है आपको इनको यहाँ पे ऑन रखना है। और गाइस बैकग्राउंड डेटा यहाँ पे इतना ज़रूरी नहीं है, आप इसको ऑफ कर दीजिए, इसका कोई काम नहीं है। और अब आपको यहाँ पे करना क्या है मैं आपको बता दूँ, जो आपका प्ले स्टोर होता है आपको इसको ओपन कर लेना है और आपको टेलीग्राम सर्च कर लेना है। फिर आपको यहाँ पे टेलीग्राम को अपडेट कर लेना है अगर आपको कोई अपडेट आया हुआ है। अपडेट कर लेने के बाद अब आपको यहाँ पे करना क्या होगा, तो अब आपको एक सिंपल सा काम और कर लेना है गाइज। जो आपके मोबाइल का पावर बटन होता है आपको इसको लॉन्ग प्रेस करना है और फिर आपको यहाँ पे आपका मोबाइल एक बार रिबूट या रिस्टार्ट कर लेना है। अगर आपको आपके मोबाइल में रिस्टार्ट ऑप्शन शो हो रहा है तो आप रिस्टार्ट कर लीजिए, या फिर गाइज आपको मेरी तरह रिबूट आ रहा है तो आप यहाँ पे रिबूट कर लीजिए। गाइज इतना काम कर लेने के बाद आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी, आपको कोई प्रॉब्लम देखने के लिए नहीं मिलेगी आपके टेलीग्राम में, आप इजीली यूज़ कर पाओगे आपके टेलीग्राम को। तो आज की वीडियो में गाइज आप सभी को इतना ही बताना था। I hope आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। आज की वीडियो आपको पसंद आई तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो गाइज मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, love you all.